इस वीडियो में में आपको डिटेल में रपाऊंगी कैसे रोस्ट बिनाना है आपने अवन के रहे है उसको ब्राइन कैसे करेंगे चिकन को नादिनेशन के रजाए और इसके साथ सॉस कैसे बिनाएंगे अससलाम लेक्रम वेल्कम तुलाग टो कुक नौ चमल साड़े नौ चमल नमच नमक है और एक कप शक्र एक प्याज बर्मियाने साइस का और एक एक टेबल स्पून अद्रक और लेसन रफली चॉप्ड बड़ा बड़ा काट ले इसके बाद मैं फ्लेवर्ट बिराइम बिना आ के लिए फिर मैं गरम मसाला यूज कर दी हैं बाद्यान का प्रूल था और यह दाशीनी छोटी लाइची चार से पांच जीरा टू टी स्मून तेन चार लॉंग और इसमें है एक बड़ी लाइची यह है जाइफल का टुकड़ा चोटा सा और यह है तो इसी जावित्तरी जो लग पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मेरा चानल है इजी एजी रसिविस के बारे में जल्दी से सिब्स्राइब कोटन पर क्लिक करें ताकि आप देली वीडियो गेप कर सकें अचा अचा अब हम इसकी ब्राइन नादें इसमेले म नमक के और चिकन हमारा कितना है बेर किलो पुरी मिर्गी है और इसका वेट है 1.5 kg इस रेशो को आपने याद रखना है यह हम नहीं कह रहे हम इसको ब्राइन कह रहे हैं आचा यह देखें वह पानी ने उबा लिया उसको ठंडा होने के लिए रख दिया तो यह बिल्कुल अब यह देखें चिकन थोड़ा से उपर उठा है लेकिन मैं इसका धक्कन इसको रखोंगी उल्टागर के यानि हैंडल वली साइड नीचे को इसके उपर रख दोंगी चिकन तो फिर वह इसके अंदर चली जाएगी बिल्कुल देख ची में यह देखें रखते वे इसको कि पानी डालेंगे इसकी नेक और जो विंग्स के एक डोपीस थे इसके साथ उनको ने डेख्ची में डालके चरहा दिया था पानी डालके हल्की आंच पे तीन चाग हंड़ा है अब इसमें मैं अपने नर्मल मिसाले जो हम हंडिया में डाल दोंगी प्याज अद्रक लेसन और नमक, मिर्च, अदार्ची में डालन जिसमें और छोटी लाइची और इसको पकने देंगे हल्की आंच पे कोई तीस तीस मिनट और और अपनी मरजी की वेज़िटेबिस ले सकते हैं आलू के अदार के और इसको फोर से ममक कर गाली मच्ते बाल देंगे और इसको बाल्की आंच को आप कवर करके रखतेंगे जब तक के अलू भी गरिज़िए और गाजरे भी गरिज़िए और अच्छी से यह फ्राय होजए ब्राइनिंग प्रोसेस को स्टॉप करने के लिए इसको प्लेन वाटर में हमने अब रखना है 20-30 मिनट तक अब इसको थोड़ा सा भागे से बांडेंगे ताकि इसकी शेप थोड़ी सी ठीक रहे कुकिंग तरहुन सबस्क्राइन हम इसको फ्राय करेंगे अपने आइल ले लेना इसको गरम कर दिया और उसमें बुर्ष साइड डाउन तले रखके एक तरह से फ्राय करेंगे आंच जब यह सारी साइड से फ्राय जाएगी तो अब हम इसको स्टीम करने के लिए रखेंगे एक टेविस्पून ओल लिया आपने और इसमें थोड़े से जिंजर स्लाइस डाल दिये जब वह ब्राउन होगे तो इसमें मिल्क आड कर दिया और मुस्ट वन कप तक भी ठीक है जब दालंगी खुष्बू के लिए और फिर हम इसमें चिकन रख देंगे अज़ा ब्रिस साइड मीचे की तरफ और इसको कवर कर देंगे अच्छी तरह से और इसके जो इदर होज और छोटे अनके पर भी कपड़ा रख देंगे पंदरा मिनट के लिए इसको एक तरफ से जो चुके हैं अब मैं इसकी साइड एहतियाथ से चेंज कर दोगी और फिर से इसको मैं कवर कर दोंगी तंदरा मिनट के लिए दूसरी साइफ से स्टीम होज़ेगा चिकन और इसको दुदान उन्सौस जो हमने रखा रख दा चोले पिज़ा इसको फाइनलाइस कर लिए उ अर जड़ है राख रख च्छिकन राख स्टीम हो चुका था फृष थे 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 ठंडा हो 15 बार से असी तुदानी करदा में इसको दाल के लिए उसको दाल के असाइड करी जाएर से उसको कलर देने के लिए और ये पांच मिनें हो जाई गल जल्दी से कलर आ जाएगा। बहुत ही मज़ेगा चिकन बना है और बहुत ही टेस्टी था है और जुरू उसको ट्राइ करें इसी तरह की डिटेल रेसिपीज के लिए सब्सक्राइब करें है चैनल को दू लाइक दिस वीडियो एंड शेर इस फामिली एंद फ्रेंज